हेलो दोस्तों सुवागत है आपका अभी हमारे चंगा एप्लिकेशन पे अभी बात करेंगे कि अगर आप अपना टिक टॉक अकाउंट चंगा एप से लिंग करने जा रहे थे लेकिन आपको एक एरर मेसिज जो है वो शो कर रहा है और आप अपना अकाउंट जो है वो खुझ नहीं पा रहे है फाइंड नहीं कर पा रहे तो आप लोगों का पहले स्टैप होगा कि आपको यहाँ पे राइट साइड में परोफाइल पे क्लिक करना है और प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद अगर आपने लॉग इन नहीं करा है तो आपको अपने Gmail अकाउंट या फिर Facebook से लॉग इन करना है जैसे ही आप लॉग इन करेंगे आपका भी ऐसा पेज जो है वो ओपन हो जाएगा इस स्क्रीन के अंदर आपको option डिस्पले होने लगेगा लिंक यूर TikTok अकाउंट टू चंगा इस पे आप लोगों को क्लिक करना है और उसके बाद आपको एक बार दुबारा से क्लिक करना है आपका ये जो search को option आ रहा है इसके अंदर आप लोगों को अपनी जो है ID फिल करनी है ठीक है जो भी आपकी TikTok की ID हो आपको इसके अंदर search करनी है जैसे कि मैंने इसको search करा और मैंने submit कर दिया उसके बाद ये क्या करता है ये आपकी जो ID है TikTok की उसको find करता है लेकिन किसी error की वजए से ये आपकी ID को भी find नहीं कर पा रहा है तो हम इस case में हमें क्या करना है हमें back जाना profile पे हमें जो तीन dots दिख रहे हैं right side पे इस पे हमें click करना है settings में हमें जाना है फिर हमें third वाला option जो है support पे हमें click करना है फिर हमें click करना है general inquiry पे ठीक है इसके अंदर आप अपना email letters डालिए phone number डालिए और tik-tok का जो आपका user name है आप वो इसके अंदर fill कीजिए फिर आता है हमारा message message के अंदर आप लोगों को अपनी जो tik-tok की idea वो डालनी है और इसके बाद आप लोगों को message लिखना है कि हाई मैं अपना जो tik-tok का account है वो मैं find नहीं कर पा रहा है मुझे एक error message डिस्पले करा रहा है ठीक है इतना लिखने के बाद आप लोगों को एक अपना जो tik-tok का प्रोफाइल है आपको उसका screenshot जो है आपको as a verification वो भी दिखाना पड़ेगा ताकि जो हमारी team है वो ये पुष्टी कर पाए कि वो आपका ही account है और फिर आपको submit कर देना है within आपको एक से दो दिन के अंदर आप लोगों को हमारी team की तरफ से message आएगा और आप successfully अपना जो account है वो चंगा से link कर पाएंगे आपकी सारी की सारी videos भी वापस आ जाएंगी आपकी